कोरोना वाइरस की खत्रे की घंटी बच चुकी है लेकिन बजाए उससे घबराने के हमें जानना होगा कि कैसे फैलता और इससे बचे कैसे जब कोरोना वाइरस की संक्रमित बूंदें आपके शरीर में मूह से नाक से और आक से किसी संक्रमित व्यक्ती की वज़े से पहुन जाएं तो आप उससे प्रभावित हो सकते हैं अब इससे बचे कैसे नमबर वन लोगों से दूरी बना के रखें और भीड भार वाले इलाकों में जाने से बचें नमबर टू अपने हातों को 20 सेकिंड तक लगातार अच्छे से दूएं ना सिर्फ आगे से पीछे से भी उंगलियों के बीच में से भी नाकुनों को भी और कलाई तक दूएं नमबर तीन मास्क पहनें और उसे डेली बदनें नमबर चार जब भी आपको खांसिया जुकाम फील हो तो तुरंट डॉक्टर के पास जाएं और नमबर पांच भारतिय संस्कृति को अपनाएं किसी से हाथ मिलाने की बजाएं नमस्ते करें करोना नमस्ते विदान्तु रॉक्स गाइज हाव आई यू क्या हाल चाल समझ आएगा तो मज़ा आएगा तो समझ आएगा तो आज आपको समझाने और आपको मज़ा दिलाने एक और बढ़िया सेशन के साथ मैं यहाँ पर हूँ हाव आई यू गाइज क्या हाल चाल कैसे आप सब लोग मुझे पता है बच्चे आज कले इतने आलसी हो गए है कि सेशन में जब तक मैं 5 मिनट बोल नहीं लेता तब तक आते ही नहीं है मतलब क्या हालत है आज कल के बच्चों की गुरू जी सेशन में है और हमारे शिष्य आए नहीं अभी तक तो कौन को अभी प्रेजेंट है जब से हाई सर अवर यू क्या हाल चाल आज पर डंडा लेगे हैं आपके लिए क्योंकि आज चल रहा है नीट का स्प्रिंट दिसस्प्रिंट नीट 2020 केमिस्टी में सॉल्यूशन चेप्टर करने वाले हैं और अगर आप लोग अभी आ चुके हैं सो से हाई अर्विन सर थेंक्यू सो मच पर कमिंग आईज लव यू ओल आज डंडा लेके क्यों आए क्योंकि आज मैं करूंगा अन बच्चे की पिठाए जो यहाँ पर आंसर नहीं देंगे है ना सो आप लोगों को आंसर देना है मेरे साथ questions के answer हम लोग आज करने वाले हैं बहुत बढ़िया session होने वाला है नीट का and finally solution chapter जो है उसका हम लोग आज क्या करने वाले है उसी के नीट के question करेंगे so शुरू करें गाईस क्या आप लोग तयार हो I'm really very fine बच्चा लोग आप लोग बताओ कैसे और क्या आप लोग तयार हो एकदम रेडियो तो आपन शुरू करते है एकदम रेडियो तो आपन स्टार्ट करते है देखे कितने लोग यहाँ पर दिख रहे है कृतिस सिंग, आरजी व्लोग और कौन है आशीश, भोलू, प्रतम, तुशार, लवलीन क्या नाम है and फरीन, प्रतम, सूर्या, कृति, भोलू, प्रतम सल्मान खान, शारू कान, अमीर खान थेंकियो सो मच पो कविंग आइस चलो आज हम लोग क्रिकेट खेलते हैं और उसी बे में चक्का लगाते हैं सॉल्यूशन चेप्टर को शूरू करते हैं और मुझे पता है आप लोग एकदम तयार हो सो क्या करने वाले आज केमिस्टी में स्प्रिंट में 2020 सॉल्यूशन चेप्टर को आज हम लोग एकदम उखेलने वाले हैं यार या अपना फैमिली है अपना परिवार है और अपने परिवार को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो है दिल को एकदम आपने मतलब दर्द दे दिया इधर दर्द हो रहा है देख लो सची विदार हो आपको क्या करना है विदान्तु नीट मेडी दी चानल जो की 8,10,000 पर पहुँच चुका है आपको उसको फड़ा फट से 9,10,000 तक लेके जाना है 1,000,000 तक अगर आपको लेके जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको क्या करना पड़ेगा चलो बच्चा लोग MCQs को शुरू कर रहे पहला सवाल मैं आपके सामने रख रहा हूँ ध्यान से उसको चेक करेगा आप लोग तयार हो क्या पहले सवाल के लिए बच्चा लोग जोश का स्पिलिंग क्या होता है आपका जोश बढ़ाने के लिए गरिमा मैं आपके साथ चैट सेक्शन में जुड़ी हुई है तो क्या चाहिए आपको बताओ तो क्या बात है तो गरिमा मैं भी आपका जोश बढ़ा रही है और आप लोग कैसे हो हाई जोश में हो ना बताओ मुझे हाई जोश है, सूपर हाई है तो चलिए पहला बोल मैं आपको डाल रहा हूँ बैटिंग आप लोग कर रहे हो और आपको लगाना है चोका, छक्का या फिर आप आउट हो जाते हो, that depends upon you ठीक है, question आपके सामने रखूँगा और आप बताओगे कि आपने चोका लगाया चक्का लगाया, आप आउट हो गए तो कैसे पता लगेगा अगर आप एकदम 100% जानते है और आपको आता है तो आपको छक्का हो गए, मतलब छक्का लगा दिया आपने आपको लगता है थोड़ा बहुत छक्क है 90%, 80% ही जानते हो तो चोका है, लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आता है, तो इसका मतलब आप आउट हो गए, ठीक है तो इसके बिहाब आपको नमबर कितने दिने है अगर आपने छक्का लगाया तो फुल प्लस फोर मार्क दे दो चोका लगाया, डाउट में हो, तो बच्चा अपने आपको तीन नमबर दे देता, और अगर आप आउट हो गए, तो अपने आपको कितने मैं-1 मार्क दोगे, ये ध्यान दिखना है आपको ठीक है, इस तरह से number की calculation करो, नए तरह का calculation है ठीक है, और पता नहीं मेरे आथ में neat होता तो मैं ऐसी calculation रख देता, doubtful बच्चों के लिए, doubtful marks चलो, तो पहला सवाल मैं आपके सामने ठीक हैं, number one, question number one are you guys excited and ready? let's do it then, number one question is this, चलो पहला सवाल, आपके सामने ये रा स्क्रीन पर बताओ, क्या अंसर रो सकता है which of the following units is useful in relating concentrations of solutions with its vapor pressure, so this is the question and we have the options, now look at it, we have four options right now, mole fraction part per million, mass percentage and molality so can you please answer this question come on guys answer this question so abh iska answer sab logoon hai bata hai diya एक चलो आप से पूछा गया था की vapor pressure में कौनसी concentration term use के जाती है तो I'll give you the answer and the final answer to that particular question is you wanna know that come on guys that is A means Arvind Arora obviously that is mole fraction would be the answer sabko pata hai yaar vapor pressure का formula क्या लिखते हो that is the formula of the vapor pressure vapor pressure की case में क्या लिखते हो RLVP की case में याद है आपको RLVP RLVP का जो formula था that is actually the mole fraction of a solute याद है that is X of solute तो actually महाँ पर mole fraction use करते है RLVP is actually equals to X of solute तो महाँ पर mole fraction use करते है क्या बात है बच्चा लोग एकदम चार नंबर बना लिए तुम लोग ने धमाका कर दिया है अगला सवाल रख रहा हो next question आपके सामने लेकिन उससे पहले यह solution है वैसे भी solution किसी काम का नहीं सबको पता है so this is the solution यह आपके सामने है सबको ही पता है सबने पढ़ रख है अगला सवाल यह बहुत अच्छा सवाल and the question is the ratio of delta Tf for this solution assuming complete ionization to delta Tf for the solution of sugar equals to the concentration that's really good question और अब देखते हैं आपने क्या अंसर दिया है A, B, C, D, we have four options A means Arvind Arora, B means Bhuvanbaum, C means Kariminaati and D means Dillika Londa क्या अंसर बनेगा जरा बता हो आजकल दिल्ली का Londa नहीं यहां पर दिल्ली का छोड़ो पब्लिक आजकल दिल्ली में सर्दी सर्दी को ऐसे कर रही है महसूस करने गई हो यह पब्लिक बताव इसका answer क्या होगा देखें क्या answer बनता है आपका बहुत बढ़िया सवाल है देखें कितने लोग answer करता है आपको दो solutions हैं एक में आपने K4FeCN6 डाल रखा है और दूसरे में आपने क्या डाल रखा है दूसरे में आपने sugar का solution डाल रखा है तो आपको answer यह करना है कि इसमें अगर आप delta TF का ratio लोगे तो कौन से ratio वाला सही answer that is a colligative property by the way and colligative property is directly proportional to the particles of solute number of particles of solute and that's really very simple question and the answer of this particular question is yes of course you all are right many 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 students are giving the right answer and the answer of this particular question is C that is C मने yes that is Katappa Katappa कहेंगे क्या Calcutta whatever 5 ratio 1 now why why क्यों अगर आप ध्यान से देखोगे और अगर आपने इसको डाला इसको लगा डाला तो live jingle अला इसको डाला तो यह क्या होगा यह टूटेगा dissociate होगे क्या देगा that is F E C N 6 1 तो यह आयन देगा जिस पे plus का नहीं minus का 4 लगा होगा so minus का 4 होगा और plus में आपको 4 K plus भी देगा तो total कितने आयन दे रहा है यह 4 तो यह दे रहा है और 1 यह दे रहा है तो total कितने हो गए 5 और obviously colligative property directly proportional होती है जितने आयन आपको मिले solute के तो 5 हो गए तो 5 के proportion होगा और अपने को सब को पता है कि sugar तो नहीं टूटता है तो 5 ratio 1 answer था और बहुत बच्चों ने बिलकुल बराबर answer दिया है क्या बात है इस बात पर आप लोगों को देता हूँ मैं ninja solute अगला सवाल करते है next question in front of you guys are you ready next question this is the solution बहुत simple था जो हमने कर लिया अगला सवाल an azeotropic solution of two liquids has boiling point lower than either of them when it बहुत बढ़िया question है यह आप से पूछा गया है कि azeotropic mixture का जो two liquids से बना होता है उसका boiling point कम आएगा ठीक है so वो कौन सी condition में आएगा that's the question बढ़िया सवाल है देखे कितने लोग answer करते है देखे कितने लोग answer करते है an azeotropic solution of two liquids ठीक है has boiling point lower boiling point कम आ रहा है मतलब आसानी से boil हो जा रहा है वो कब आएगा बहुत simple है let me tell you this is really very simple अगर expectation से boiling point कम आता है असानी से boil हो रहा है इसका मतलब answer इसका क्या बनेगा काफी लोग उन्हें answer दे ही दिया है and answer this question is C obviously positive है आप जरा दिमाग लगाओ कहता है आप से कि boiling point कम है कम boiling point का मतलब क्या है आसानी से वो boil हो जाएगा आसानी से boil हो जाएगा उसका मतलब क्या है उसका मतलब यह है basically कि वो positive deviation शो कर रहा है आप लोगों को rolled का ये graph तो याद होगा rolled के graph कैसे आते थे rolled के graph आते थे 1 u 1 u और 1 u याद है और positively deviated graph है ते आते थे positively deviated मतलब इसके उपर होगा तो ये graph positively deviated क्यों है क्योंकि vapor कम बन रहे है और जब positively deviated है तो agotropic mixture जिनके boiling point कम होते है वो positively deviated से बनते है बहुत straightforward है ठीक है तो finally answer इसका C बनेगा और आप लोगोंने C इसका answer दिया भी है बहुत लोगोंने positively deviated लिख भी दिया है ये graphical representations है बहुत simple है और actually ये वो point है जहाँ पर आप agotropic mixture बनाते हो clear हो गया ये वो point है जहाँ पर आप agotropic mixture बनाते हो वो positively deviated से बनेगा क्योंकि उसका boiling point कम आ रहा है अब next question अगला सवाल और अगर आप इसकी theory जानना चाहते हो तो आप जा सकते हो मैंने इस पर complete theory डाल रखी है next question 2003 में पूछा गया है during the depression or freezing point in a solution following are in equilibrium अच्छा सवाल है जो कि 2003 में पूछा गया है जब depression freezing point की बात होती तो आप से पूछा ये गया है कि इन में से क्या equilibrium में होता है चार options है आपके पास इन में से क्या equilibrium में होता है liquid solvent, solid solvent, liquid solvent, solid solute liquid solute and solid solute and liquid solute and solid solute बढ़िया सवाल है so can you answer this question come on answer this question come on guys देखे कितने लोग answer करते है come on give the answer come on guys give the answer क्या बात है बच्चे लोगों ने answer भी दे दिया है बहुत बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर रहे है यह तो दिख रहा है मतलब काफी बच्चे एकदम correct answer दे रहे तो आप से पूछा है कि freezing point का जो depression वाला आप जो graph बनाते हो अखम खुड से सोचो कि क्या-क्या चीजें equilibrium में होती है यह क्या-क्या equilibrium में होती है उसके लिए बच्चे अपको freezing point क्या होता है वो जानना पढ़ता है और freezing point क्या होता है जब वो solvent का solid और solvent का liquid state एक दूसरे के साथ क्या हो equilibrium में तो solvent आता है दोनों जगा that's called freezing point याद है और मैंना वो करवाया भी हुआ है finally answer of this particular question is A means Arvinda Arora that would be the answer यह answer बनेगा liquid solvent and solid solvent यह equilibrium पर होते हैं graphical representation में आ जाओ याद करो ऐसे graph बनाए थे तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है वो liquid solvent और नीचे वाला solid solvent है जहाँ पर एक दूसरे को काटते हैं वो आपके पास freezing point होता है लेकिन जैसे आप solution बनाते हो तो इसका यहाँ से यह line उपर से नीचे draw होने लगता है because of vapor pressure कम हो जाता है याद है यह करवाया था ठीक है so finally answer इसका क्या बनेगा liquid and solid solvent बनेगा now this is really very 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 important answer this question is a अगर आपने a दिया है तो आप बिल्कुल सही हो अगला सवाल next question which one of the following modes of expression expressing concentration is independent of the temperature सबसे simple सवाल है और पता नहीं क्यों पूछा गया है लेकिन यह 3-4 बार आ गया इसका answer तो molarity molality formality and normality क्या answer बनेगा चार में से जो temperature से actually independent temperature से independent है क्या बनेगा इसका तो answer आना चाहिए यार बच्चा लोग फाल विचिस कुछ वह रहा है plus का 16 mark बना के बले बले that's cool बताओ इसका answer क्या होगा क्या बात क्या बात क्या बात finally temperature से independent term यहां पर सिर्फ एक ही है और सब बच्चों ने plus 4 mark यहां पर ले लिया है brilliant यार क्या बात है तुफान मचा दी हो तुम लोग आज finally answer this question is obviously molality molality क्या होता है moles per kg weight of solvent तो moles भी temperature से independent होते है और weight भी temperature से independent होते है ऐसा कभी नहीं होता आप दूप में निकले और आप 1 kg weight कम करके आगए अगर ऐसा होता तो दिल्ली वाले अभी तक अपना weight कम कर लिये होते सही है ना so चलो दूप में गूम गूम के वैसे महां तो ठंडी पड़ रही है so finally answer बन गया इसका है B और आप लोग उने जानी लिया होगा answer इसका B है अब अगला सवाल next question यह इसका solution है वो मैंने आपको बता ही दिया है अगला सवाल which of the following aqueous solution should have the higher highest boiling point आपको बताना है इसमें से कौन सा highest boiling point होगा किसका highest boiling point होगा 4 options हैं आपके पास बहुत बढ़िया देखो सबसे बढ़िया बात सबकी molality same है 1, 1, 1, 1, 1 लेकिन यहाँ पर solution अलग अलग है NaOH, Na2SO4, Na4NO3, NH4NO3 and KNO3 तो आपको बताना है कि इसमें से किसका highest boiling point होगा highest boiling point उसी का होगा जिसके टुकडे जादा होगे yes that is elevation in boiling point तो highest boiling point किसका होगा जो जहाँ पर आपके यहाँ पर ions जिसमें सबसे जादा बनेंगे क्योंकि molarity तो सबकी same ही है तो NaOH में दो टुकडे मिलेंगे Na plus and OH minus तो यहाँ पर I का value यहाँ पर कहीं N का value 2 होगा यहाँ पर Na2SO4 में 3 होगा यहाँ पर 2 होगा और यहाँ पर भी 2 होगा तो actually सबसे जादा बन रहा है B में कई लोग C बोल रहे है अरे C में टुकडे कैसे होते है नलाइकों देखो अगर यह टूटा तो यहाँ आपको क्या देगा यह Na plus देगा और OH minus देगा तो यहाँ पर total 2 ion मिल रहे है इसको तोड़ोगे तो क्या मिलेगा यह 2 आपको Na plus देगा और 1 आपको SO4 minus 2 देगा यह क्या देगा आपको यह देगा आपको 1 NS4 plus ion and 1 NO3 minus ion तो 2 और 1 3 इसी में सबसे ज़्यादा मिल रहे है यहाँ पर तो 2 ही मिल रहे है यहाँ पर भी 2 ही तो answer क्या होगा इसका B तो बहुत लोग ने answer इसका B दे ही दिया है brilliant बच्चों finally answer इसका B बनेगा जो आप लोगों को ध्यान रखना है और ध्यान का रखना है बहुत simple था question अगला सवाल और यह जो question है बहुत simple है question is the unit of ebolioscopic constant हाई यह तो tongue twister है ebolioscopic constant का unit क्या होता है you have to answer this question come on बताओ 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 इसका unit पूछा है चार options यह रखे हैं आपको इसमें से choose करना है ebolioscopic constant होता है kb और याद है kb and kf जो यूज करते हो delta tf कोई पूछे कि क्या होता है तो I'll tell you illubile यह जानते हो क्या लिखा है बस समझ लेना feeling समझ लेना तो याद करो delta tf is goes to क्या था kf into m तो यह जो kf है ना basically इसी को बोलते है ebolioscopic constant या फिर अपने पढ़े हो delta tb which is request to kb into m to kb यही है याद है अब आप से पूछे इसकी unit क्या होगा बहुत simple है Kelvin kg per mole per kel इसका unit कैसे निकालोगे अब अगर आप kf का unit निकालते हो तो delta tf upon क्या करना है m ठीक है तो इसका तो होता है Kelvin molarity का क्या होता है ठीक है molarity का आप लिखोगे moles per kg Kelvin kg per mole answer आना चाहिए तो Kelvin kg per mole यह देखो यह लिखा हुआ Kelvin kg per mole या फिर Kelvin per molality molality inverse तो answer इसका A बनेगा काफी बच्चों ने दे भी दिया है brilliant बच्चा लोग एकदम छक्का मार दियो finally answer इसका A बनेगा जो आप लोग जानी गए हो कैसे आया answer ज़र आप इसका solution चेक कर लो सबको पता है केबी की वैलू delta Tb upon M होती है तो वहाँ पर delta Tb temperature है Kelvin और molality mole पर केजी होता है यह unit बनेगा next question की तरफ बढ़ रहे हैं अगला सवाल सवाल यह है पढ़िये in comparison to 0.01 capital M solutions of glucose the depression in freezing point of 0.01 capital M MgCl2 solution is so we have four options right now so can you answer this question आप से पूछा है कि comparison करें 0.01 capital M glucose का solution है और 0.01 capital M MgCl2 का solution है तो इन दोनों comparison करें तो इसका ये solution उससे कितना जादा होगा simple है यह depend करेगा किसके उपर number of particles of solute महाँ पर कितने glucose का तो एक ही है यहाँ पर कितने MgCl2 में तीन बनेंगे तो तीन गुना हो गया सही है बहुत simple answer था यार कई लोग अभी भी इसमें गलत दे रहे है answer इसका actually C बनेगा क्यों? glucose में total ions तो कुछ होंगे नहीं particle एक ही होगा यहाँ पर MgCl2 में total particle check करो Mg plus 2 and twice of Cl minus तो 2 और 1 3 तो यहाँ पर 3 तो इसका जो भी होगा वो उससे तीन गुना होगा depression in freezing point पूछा आप से यह है colligative property colligative property delta tf is actually directly proportional to the number of solute particles number of solute particles याद है या भूल गए हो यह मतलब निकलता है इसका तो तीन गुना होगा simple है अगला सवाल next question solution आपके सामने है this is the solution okay now the next question कहता है at a given temperature osmotic pressure of a concentrated solution of a substance चार options है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सवाल है एक given temperature पर osmotic pressure of a concentrated solution of a substance अगर कोई solution concentrated है उसका comparison करना है आपको चार options में से answer क्या होगा देख कितने लोग answer करते हैं यह बढ़िया सवाल है और यह बहुत ही बढ़िया सवाल है देख कितने लोग answer करता है बढ़िया ध्यान से पढ़ो आराम से कोई tension नहीं है question को पढ़ो क्या लिखा है अगर solution concentrated है तो इन में से क्या चीज़ सही है बढ़ो ऊपर question लिखा हुआ है is higher than that of diluted solution is lower than that of diluted solution is same as that of diluted solution and last one is cannot be compared with osmotic pressure diluted solution so can you answer this question बहुत simple है यार आप लोग याद करो आप लोगो को पता होगा अगर आप यहाँ पर अगर आप osmotic pressure का formula निकालो π वो किसके बराबर होता है that is CRT याद है याद है या नहीं इसका मतलब क्या होगा कि actually pi is directly proportional to c जितना concentration जादा होगा pi की value यादि कि osmotic pressure उतना ही जादा होगा तो obviously क्या होगा higher than answer इसका क्या हैगा ए कितना असान सवाल है यार क्या यार वो कितना सवान सवाल है यार दिल तोड़ दिया तुम लोगो रहाँ answer इसका क्या बनेगा clear होगया सब लोगों को answer दिया के नहीं दिया brilliant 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 तो this is the answer finally a answer बनेगा that's really brilliant बच्चा लोग अब चलते हैं अगले question की तरफ चले हैं चले हैं आगे next question easy easy बहुत simple question था this is the answer next question depression freezing point of which of the following solution does represent the cryoscopic constant of the water ये मेरा favorite question है मैं लिखता हूँ दिल से बता रहा हूँ ये दस्वा सवाल मेरा favorite question है so I just डंडा से I just wanna write this this is my favorite question star बना नहीं आदेते वो डंडे से so this is my favorite question अगर आपने ये कर दिया तो आप समझो की आपकी बह से बल्ले बल्ले है सही है चार star दे रहा हूँ मैं चलो पांचमा star भी देता हूँ so this is बल्ले बल्ले type को question अगर आपने ये कर दिया तो तो ये सवाल पूशता है कि depression in freezing point of which of the following solution does represent the cryoscopic constant of water brilliant version अगर आपने ये कर दिया तो दिखे कितने लोग करते हैं तो मैं तो गाना सुना तो आप गाना सुनोगे गाना सुनोगे आज मैं आप लोग के लिए गाना गाना चाहता हूँ उसके बाद आपन आगे चलेंगे गाना सुनना चाहते हो गाना सुनाओंगा मैं आज आप लोगों को मेरा दिल कर रहा आज गाना-गाने को तो गाना है खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो तुम्हारे बिंदिवाने का क्या हाल है दिल मेरा देखो ना मेरी हैसियत पूछो तेरे बिन एक दिन जैसे सो साल है अंजाम है तै मेरा हो ना तुझे है मेरा जितनी भी हो दूरिया फिल हाल है सही गाना अच्छा लगा है तो अब जवाब दे दो बताओ क्या आंसर होगा क्या बात क्या बात क्या बात देख कि यह जो गाना ना उसकी लाइने बहुत प्यारी है मतलब इसलिए मैं इस गाने को बहुत सुन रहा हूँ आज कल सो दो it's तुम्हारे बं दिवाने का क्या हाल है फिर वो आगे बोलता है दिल मेरा देखो ना मेरी हैसियत पूछो वावाव मतलब क्या लिखा है अरजीत सिंग ने गाया है गाना अगर आपको मोगा में ले तो सुनना, ब्रिलियंट आउसम सॉंग, लिरिक्स बहुत अच्छे हैं, है ना, तो सुनना बड़ा अच्छा गाना है, मुझे बड़ा सुकून देता है ज़ा मैं इसको सुनता हूँ, आया अच्छा मज़ा आया, है ना, दिल मेरा देखो, ना मेरी हैसियत पूछो, तेरे बिन एक दिन जैसे, सो साल है, अब आणसर बता दो, चलो आगे चलते हैं, Finally, कैफियत, yes, कैफियत, I don't know what is that, कैफियत, I have no idea about it, क्या होता है, पर इसका जवाब दो, यह 5 स्टार क्वेशन है, और यह मेरा फेवरेट क्वेशन है, जैसे वो गाना मेरा फेवरेट गाना बन चुका है, तो अभी यह मेरा फेवरेट क्वेशन है, you have to answer this question, देखे, कितने लोग answer देते हैं, 10th question, आप से पूछा क्या है, जब चेक करो, कहता है, depression and freezing point, जहां पर आपको, मतलब, आपको वो solution का depression and freezing point खोजना है, धूनना है, जिसकी value actually cryoscopic constant के बराबर होगी, for water के जो cryoscopic constant उसके equal होगी, बहुत ही brilliant question है, पर देखे, कितने लोग उने answer दिया है, चलो, 1, 2, 3, and finally answer this question is, answer this question is D, अगर आप लोग ने D दिया है, तो आप बिलकुल सही हो, बहुत थी बढ़िया, ठीक है, so finally answer this question is D, I'll tell you how, मैं आपको बताता हूँ कैसे आया, ठीक है, आप से क्या का गया है, जब आप चेक करो, उसके लिए पहले आप formula लिखो, cryoscopic constant or depression freezing point के बीच मे relation क्या होता है, that is delta tf which is equals to kf into m, और अगर आप चाहते हो कि delta tf और kf का value equal हो जाए, in that case, m का value कितना लेना है आपको, 1, अब आपको ये ढूढ़ना है कि इस पूरे चार solutions में, ये जो सार्ट solutions आपको दे रखे है, solution मतलब है solutions है, इन चार solutions में किसकी molality 1 है, so in that case, उसकी molality 1 ब के mass है 9, that is given mass, molar mass कितना होता है glucose का, 180, divided by क्या होता है, the weight of solvent, kg में weight लेना है, तो 59 ग्रैम किसका weight है, solution का, solution के weight में से आप solute के weight को गटाओ, solution का weight 59, solute का weight 9, तो यहाँ पर क्या बनेगा, 50, 50 is actually the weight of solvent, so आप क्या करोगे, नीचे 50 लगाओगे, वैट ये ग्रैम में है, आपको इसको किस में convert करना है, thousand उपर, divide करो, उपर लेके जाओ, तो finally ये kg में convert हो गया, तो अगर आप इसको solve करोगे, करके देख लो, ये 0 से 0, cancel हो गया, 5, 20, yes, and 9 into 20 is 180, cut गया आपस में, so finally answer कितना है, 1, so actually में इसका answer, इसका D बनेगा, अगर आपने D दिया है, तो आप बिलकुल सही हो, और मज़िदार हो, ठीक है, अब मैं last में आपको इसी गाने का एक paragraph सुनाओंगा, जो कि बहुत अच्छा है, आप लोग सुनना हो, उस गाने को सुकून मिलेगा, बड़ भी नहीं सुनाओंगा, दसमा सवाल खतम हो गया, 9th का, 10th का question answer D बनेगा, this is the solution, as you can see from here, अग adding of 1 liter of water, okay, आप ने क्या किया, 4 liter of 0.0 M, 0.02 M का solution ने से already था, उसमें आपने 1 liter of water add कर दिया, फिर आपको बताना है, the molality of the resultant solution, नए solution का molality क्या होगा, this is the question and these are the options you have right now in front of you, so चलो आप बताओ, क्या answer बनेगा, ये भी simple question है, but aims में पूछा गया है, again simple बन जाएगा, अगर देखोगे तो, ठीक है, और अगर आप जादा सोचोगे तो नहीं कर पाओगे, तो पहले तो क्या करना है, जर आप सोचोगे से पानी मिलाया, तो moles तो change होने से रहे, moles सो उतरी रहेंगे, तो आप उनसे mole निकाल लो, mole कैसे निकलते है, molality क्या होती है, given mass by volume, sorry, moles by volume, तो अग 0.08, यह moles आ गए, अब moles को actually आपको क्या करना है, moles आने के बाद, आपने 1 liter water और add कर दिया, तो 5 liter water होगे, 0.08 divided by 5, that's it, so this is how you can get the answer, बहुत simple है, 0.08 divided by 5 कितना होता है, जर आप उसको check कर लो, that's very simple, that is, answer this particular question is D, अगर आपने दिया है, D, you are right, क्या करना है आपको, है ना, जर आप चेक करो, बहुत simple था, moles निकालने है तो आपको molarity into volume करना है, molarity कितनी है, 0.02, volume कितना है, 4, that is 0.08, yep, so this is mole, अब आपको क्या करना है, नया अगर आपको molarity निकालना है, तो moles कितने है, 0.08 और अब आपके पास volume कितना हो गया है, 5, तो उसको divide कर दो, answer आपका आगया, ब brilliant, nice, समझ निया, भीमा शंकर स्वामी, बेटा, नाम इतना बड़ा है, तेरे नाम लेते लेती, मैं डर गया, क्या था बेटा, इसमें, क्या था इसमें, ये molarity और volume दे रखा, multiply करो, moles आ गए, अब 4 liter में आपने 1 liter over add कर दिया, 5 liter पानी हो गया, तो moles को आपके volume से divide कर दो, आप चाहो तो download कर लेना आपको मिल जाएगा, अगला सबाल, next question, क्या कहता है, consider, considering the formation, breaking and strength of hydrogen bond, okay, predict which of the following mixtures will show the positive deviation from the road low, मतलब जो weak है, positive deviation का मतलब क्या होगा है, जो आपस में दूसरे को hate करते है, पसंद नहीं करते है, वो आसानी से क्या हो जाएंगे, वो आसानी से क्या हो ज रहेंगे, तो positive deviation show करेंगे, तो इनमेंस ऐसा कोन एक दूसरे को पसंद ही नहीं करता, ऐसा कोन सा solution है, जिसमें एक दूसरे को पसंद ही करते है, महाँ पर hydrogen bond नहीं बनेंगे, ये question आप से पूछा गया है, तो देखो, एक बात बताता हूँ, phenol and aniline, ये तो basic and acid है, they like each other, nitric acid and water, they like each other, क्योंकि वो acid आसानी से water में गुल जाता है, chloroform and acetone, they like each other, क्योंकि वो hydrogen bond बना लेंगे, तो नीचे के तीनों option नहीं हो सकते, last option है, methanol and acetone, ये methanol and acetone आपस में hydrogen bond नहीं बना सकते, they heat each other, और अगर वो एक दूसरे से घ्रणा करते हैं, तो obviously ये answer होगा इसका, है ना, positive deviation show करने के लिए, they have to hate each other, they don't like each other, okay, so in that case, answer this particular question is A, methanol and acetone, अगर आपने answer दिया है, you are right, okay, brilliant, चलिए, so this is the answer, as you can see from your next question, front of you, assertion and reason, last question is session का, question पूछा गया है ये, अब assertion reason के answer कैसे देते हैं, मैं आपको बताता हूँ, देखो, सबसे पहले assertion पढ़ो, क्या assertion सही है, अगर सही है, assertion अगर सही है, तो D answer नहीं हो सकता, क्योंकि D में लिखा assertion भी गलत, reason भी गलत, फिर reason पढ़ो, अगर reason भी सही है, तो फिर C answer नहीं हो सकता, क्योंकि C में लिखा assertion सही है, reason गलत है, लेकि reason तो सही है, माल लो, example दे रहा हूँ, और अगर माल लो कि reason भी सही है, तो colligative property बिल्कुल सही बात है अगर आपने ध्यान से surface chemistry पढ़ी है तो आप इसका असानी सांसर दे सकते हो colloidal solutions actually colligative property शो करते है नीचे लिखा है colloidal particles are large in size ये भी सही बात है उनकी size बड़ी होती है सवाल ये है कि क्या size बड़ी होने की वज़े से colligative property शो करते है क्या नहीं is this clear नहीं तो actually assertion भी सही है reason भी सही है लेकिन reason assertion को explain नहीं कर रहा finally answer इसका बनेगा obviously answer this question is B yes this is the answer सारी चीज़े मैंने explain कर दी है और ये इस तरह से answer इसका बनाना था ठीक है हाँ एक और बात बच्चा लोग मैं हमेशा बोलता हूं कि जितने भी teacher पढ़ाते सब अच्छे होते लेकिन कई बच्चे सरफ जिंदगी में comparison ही करते रहते क्योंकि उनके माबाप ने comparison किया है कैसे किया है तेरा बड़ा भाई अच्छा है तू अच्छा नहीं है लोग मतलब जैसे घर में देखते हैं वैसी वो बाहर आके करते हैं है ना तो मैं एक बात बताओ पांचों उंगलिये कभी बराबर नहीं होती है और हर किसी की अपनी एक खासियत होती है तो ये value करना कौन सिखाता है parent जब आप कुछ यहां लिखते हो सब्जेक्ट को प्यार करेगा तीनों सब्जेक्ट में अच्छी मेहनत करेगा वही सेलेक्शन करवाएगा इसलिए आपको बोलता हूँ comparison करना बंद करो किसी का कोई comparison नहीं होता in fact तो यह आप सोचो कि आपका comparison किसी और से करे तो आपको अच्छा लगेगा नहीं सो कभी भी किसी subject का किसी person का किसी दूसरे person से comparison नहीं हो सकता सब अपने आप में best है subject भी सब अपने आप में best है bio अपनी जगह पर है chemistry अपनी जगह पर है physics अपनी जगह पर है मेहनत करो नंबर लेके आओ और जो लोग comparison करते हैं उनके घर में comparison होते रहता है उससे परिशान होके वो बाहर भी लोग comparison ही करते रहते है पर comparison करने से number नहीं मिनने वाले बेटा और मैंने देखा है कई बच्चे तो अपने आप में एक self judge है मैं ही बताओं को कि क्या चीज अच्छी क्या चीज बुरी है पहले तुम अपने आपको तो देख लो तुम कौन हो comparison करने वाले so do work hard man कोई फर्क नहीं पड़ता है तुमारे comparison करने से ना मैं छोटा हो जाओगा ना तुम बड़े हो जाओगे ठीक है do work hard मेहनत करो अपना दम लगा दो तब उसके बाद हम लोग बात करेंगे समझ में आता है तो कई लोग कह रहे हैं सिर्ग गाना सुना दो तो मैं यही गाना वापस सुना देता हूँ में कर तो यही अच्छा लगता है 9 बज गए है तो फाइनली अच्छा मैं सैशन तो पूरा गर लो में तो सैशन ही पूरा नहीं हुआ है यह हमारी अप है जिसको Google Google का User Choice Award मिला है तो चोईज अवाट बूल रहा है तो गूगल चोईज अवाट मिला है अगर इस डाउनलोड नहीं किये हो 8 लग 10 अजार इन फैक्ट हो चुके है लाइक करो, शेर करो, सब्सक्राइब करो लाइक करो इन वीडियोस को शेर करो और सब्सक्राइब करके दूर तक लेके जाओ है ना? दूर तक लेके जाओ बिल्कुल सही? चालो, so finally guys मिलते हैं अगले सेशन में और I think आप लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है जिन भी बच्चों ने full out of full in, 13 into 4 कितना होता है उत्रे mark गें किये हैं तेरा बुड़ा हो गया है, तो मुझे मालूम भी नहीं है 32, 52 plus mark गें किये हैं तो that's really cool, बहुत अच्छा ठीक है, so बस आप एकदम ऐसे जुड़े रो, लगे रो, है ना और बस महनत करो इसी के साथ आप लोगो भगवान करें, आपका किसी से comparison ना हो और आप अच्छे से एकदम बढ़िया rank बनाओ, मैं तो कहता हूँ सभी की rank 1 आनी चाहिए, है ना बस एक बढ़ महनत करो अच्छे से और जो दूसरों के चैटों में आगे comparison करते रहते हैं, बेटा, तुम्हारा कुछ नहीं होगा जिंदी की बढ़ तुम comparison ही करोगे घर पे भी ऐसी करते हैं, पता है जो comparison करते हैं हाँ, he is the best, he is the best घर पे भी ऐसी करते हैं, मम्मी is the best पापा इस बोर्स, पापा इस बोर्स घर पे ऐसी चलता है, पापा भी ऐसी करते हैं उनके साथ, है ना अचीव सी बात है लेकिन सच है, बट महनत करो यार, और एक दिन बस हम लोग और आगे बढ़िया करते जाएंगे, महनत करेंगे और आगे तक पहुंचेंगे है ना, गाइस, मचा दो विदान्तू आपके साथ है हम as a family, as a वेदन मैं आपको ये एंशोर कर सकता हूँ कि हमारे पास junior channel है 19th channel है, NEET का channel है, BIO का channel है, Math का channel है JEE का channel है, हर तरह के channels वेदन्तू में है, तो आपको कहीं जाने की जूट नहीं है, we are doing good, और आप लोग के लिए हमेशा आपके juniors, आपके brother, sister के लिए हम लोग करते रहेंगे हमेशा, ठीक है, चलो guys thank you so much, love you all, this is Arvind Arora signing off, now, bye bye, good night